अम्बाला में कॉवर्स के परदेश प्रवक्ता ज्यासिंग पिंजोरी ने पत्रकार वार्ता के दुरान केंद्र सरकार और राज्य सरकार पर निशाना साधिते हुए भाजपा सरकार पर चुनावों के दुरान किये गए वाइदे पूरे ना करने का आरोप लगाया ज्यासिंग पिंजोरे ने कहा कि भास्पा की केंद्र सरकार ने सक्ता में आने से पहले बड़े बड़े वाइदे के थे जिन में से एक भी वाइदा वे पूरा नहीं कर पाई है सेंटर में भी और स्टेट में भी उन्होंने कुछ वाइदे किये थे सेंटर में जो वाइदे किये गए थे उनमें से दो करोड की नौपरियां हर साल किसान को लागत का 50% विदेश से काला धन वाप्स लाने की बात सब को बैंक के खाते में 15-15 लाग की बात 100 स्मार्ट सिटी बनाने की बात रामंदर का निर्मान कश्मीर जारा 317 हटाना गंगा का साथ करना डालर का 40 रुपए पर लेके आना लोगपाल का करना वगएरा वगएरा तो इन में से आज तक पांचमा साल लग गया है एक भी वादा सेंटर गोवर्मेंट ने पूरा नहीं किया अईसे ही परदेश ग्योवर्मेंट ने भी जब 2014 में एलेक्शन हुए थे 154 वादे किये थे उसकी भी कौपी मैंने आप लोगों को दिया है उन 154 वादों में से भी एक भी वादा परदेश ने भी पूरा नहीं किया उन्होंने भादा सरकार को पूरे तरीके से खेल बताया वही उन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक को भी गल्द बताया और कहा सर्जिकल स्ट्राइक करना आर्मी का काम है मैं गल्द कहता हूँ, मैं सर्जिकल स्टाइक को बिल्कुल गल्द कहता हूँ, सर्जिकल स्टाइक तो आर्मी का काम है, गवर्मेंट का काम नहीं है, उसको पॉबिसिटी करना, उसको सिर्य लेना, इससे पहले भी मनमोहन सिंग के काटाई में भी बहुत बार सभी का स्टाइक बढ़ते नशे के बारे में सवाल किया तो उन्होंने इसका जिम्मेवार पुर्की बादर सरकार को ठहराया अर्याना?